Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक free of cost quality education provide की जाती है। इतना ही नहीं, अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टेट बोर्ड पढ़ाया जाए तो स्टेट बोर्ड भी Magnet Brains हिंदी पर पढ़ाया जाता है, जहाँ पे MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, ये सब चीज़ें आपको पढ़ाई जा रही हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है आपको बुक्स भी चाहिए, नोट्स भी चाहिए, तो ई बुक्स, E-Notes भी अवेलेबल है, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास जो है class 4 स्टूडेंट के लिए है और class 4 में हम ऑलरेडी 4 चैप्टर्स आपके कंप्लीट कर चुके हैं। जी हाँ, आपकी बुक लुकिंग अराउंड के 4 चैप्टर्स ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं। तो अगर आपने नहीं देखे हैं और अभी तक नहीं पढ़े हैं तो फटाफट से पहले उनको पढ़ लीजिए और उसके बाद हम chapter 5 जो स्टार्ट करने वाले हैं हम उसके साथ स्टार्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो chapter 5 में क्या लिखा है और क्या उसका नाम है, बहुत अच्छा सा नाम है, Anita and the honeybees. Okay, Anita and the honeybees. ये क्या है, यहाँ पे हम एक स्टोरी पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? एक स्टोरी पढ़ेंगे और एक स्टोरी के थ्रू हम बहुत सारी चीजें सीखेंगे। तो स्टोरी बहुत अच्छी है, प्लस क्या है, एक ट्रू स्टोरी है, यानी ये बनाई हुई कहानी नहीं है, ऐसा सच में हुआ था, इसलिए उसको क्या कहा जाता है, ट्रू स्टोरी। यानी जिसकी ये कहानी है वो कौन है, Anita. किसकी कहानी है ये? Anita की कहानी है और इस कहानी में हम Anita के बारे में पढ़ेंगे। और एक और चीज इसमें लिखी है, हनी बीज। तो हनी बीज कौन होती हैं? हनी बीज जो आपको हनी देती हैं, यानी कि शहद देती हैं। तो एक तरह की बीज होती हैं, मक्खी होती हैं जो क्या देती हैं, शहद देती हैं। तो मक्खी जो शहद दे वो होती है हनी बीज, ठीक है। तो ऐसी बीज जो होती हैं वो हमको एक तो हनी भी देती हैं और इनसे थोड़ा सा डर इसलिए लगता है क्योंकि अगर ये काट ले तो बहुत दर्द भी होता है और काफ़ी ज़्यादा सूज जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है। तो ये तो कहानी है किसकी, Anita की। और कैसी कहानी है, बिल्कुल सच्ची, यानी कि ट्रू स्टोरी है। ऑल राइट स्टूडेंट, तो एक सच्ची कहानी और बहुत अच्छी कहानी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आज के जो टॉपिक है वो दोनों टॉपिक क्या है, explanation and dream of school. Explanation में हम ये चैप्टर का स्टार्टिंग का एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे, यानी चैप्टर की स्टार्टिंग की स्टोरी पढ़ेंगे। और A Dream of School, एक A Dream of School यानी किसी का सपना होता है स्कूल जाने का, उसके बारे में पढ़ेंगे कि Anita का सपना था स्कूल जाने का, तो क्या-क्या किया उसने स्कूल में और क्या वो स्कूल जा पाई या नहीं जा पाई, और नहीं जा पाई तो क्यों नहीं जा पाई, ये हम पढ़ेंगे कौन से चैप्टर में, Chapter number four, fifth, not four, chapter number fifth, Anita and the honeybees. Clear है? तो ये दो टॉपिक हम आज कवर करने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है खुशी, पढ़ाती हूँ आपको क्लास वन टू फिफ्थ EVS यानी कि environmental studies. ओके स्टूडेंट, फटाफट से अपनी बुक्स ओपन कर लीजिए। जैसे ही बुक्स ओपन करेंगे तो आपको पेज नंबर निकालना है। Okay, here it page number is not given. So जो भी लास्ट पेज हमने लास्ट चैप्टर का पढ़ा था वो निकालना है। Page starting first page of the chapter number 5 आपको ओपन करना है, ठीक है, जहाँ पे ऐसी हेडिंग लिखी होगी Anita and the honeybees, ठीक है। ऑल राइट, चलो now what you have to do is मेरे साथ साथ आपको भी एक पेंसिल निकालनी है और साथ साथ हम रीड करेंगे, ठीक है। So my name is Anita Kushwaha. उसने अपना नाम बताया कि मेरा नाम Anita कुशवाहा है। I live in Bochaha, Bochaha village, this is in Muzaffar Muzaffarpur district in Bihar. उसने फिर क्या बताया, उसने पहले अपना एक इंट्रोडक्शन दिया। ये क्या हो गया, उसने अपना एक इंट्रोडक्शन दिया। अब कोई कहानी शुरू होती है तो आपको पता तो होना चाहिए कि किसकी कहानी है। तो उसने अपना पूरा क्या दिया स्टूडेंट्स, इंट्रो दिया, इंट्रोडक्शन दिया कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ रहती हूँ। तो उसने क्या बताया कि मेरा नाम है Anita कुशवाहा, मैं एक बोचहा विलेज में बोचहा विलेज में रहती हूँ। बोचहा विलेज कहाँ है? मुजफ्फरपुर में है। मुजफ्फरपुर कहाँ है? बिहार में है। बिहार कहाँ है स्टूडेंट्स? इंडिया में है। तो जो हमारे इंडिया का मैप है उस मैप के अकॉर्डिंग बिहार जहाँ पे लोकेटेड है वहाँ पे एक स्टेट है, ठीक है। वहाँ पे है तो बहुत सारे स्टेट, बस उसमें से एक स्टेट है मुजफ्फरपुर। कौन सा स्टेट है? मुजफ्फरपुर। यहाँ आएगा नहीं इसलिए इसको हम थोड़ा सा मैप को, मेरी ड्राइंग को नजरअंदाज करें और मैं जो लिख रही हूँ उस पर ध्यान दें। कौन सा स्टेट है? मुजफ्फरपुर। और ये क्या है? ये पूरा है बिहार, ठीक है। और ये मैप क्या है? ये मैप है अपना इंडिया। तो इंडिया में क्या है? बिहार है। बिहार में क्या है? मुजफ्फरपुर है। और मुजफ्फरपुर में क्या है? एक छोटा सा गांव है बोचहा, ठीक है। तो एक बार और देखते हैं इंडिया में क्या है, बताओ बच्चों, इंडिया में क्या है? इंडिया में है बिहार।
बिहार में क्या है? बिहार में है ये स्टेट जिसका नाम है मुजफ्फरपुर। क्या नाम है? मुजफ्फरपुर। और मुजफ्फरपुर में क्या है? मुजफ्फरपुर में एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है बोचहा। ठीक है, समझे कहाँ पे क्या क्या है? तो इसको भी हम अपने रफ साइज में कहीं पे नोट करके रखें, जिससे हमें पता रहे कि अगर कोई पूछे बोचहा विलेज कहाँ है तो हमको पता होना चाहिए कि इंडिया में एक स्टेट है, स्टेट में एक सिटी है, सिटी में एक गांव है। ठीक है, तो ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। इंडिया क्या है? इंडिया है कंट्री, इंडिया है कंट्री, कंट्री के अंदर होता है एक स्टेट, स्टेट के अंदर होती है सिटीज, तो सिटी के अंदर या पास में होते हैं विलेज। ठीक है, ये क्लियर है? ये हमें पता होना चाहिए। तो इंडिया एक कंट्री है, कंट्री के अंदर बहुत सारे स्टेट होते हैं, उसमें से एक स्टेट बिहार है। बिहार के अंदर जो सिटीज़ होती हैं, बहुत सारी सिटीज़ होती हैं, तो वैसी एक सिटी है मुजफ्फरपुर और उसी के पास एक क्या है, विलेज है जो है बोचहा। अब ये क्लियर हो गया। ठीक है, उसने अपना इंट्रोडक्शन दे दिया। Then I stay with my parents and two younger brothers. मैं कैसे, उसने ये भी बताया, अभी इंट्रोडक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, कि मैं ना अपने मम्मी पापा और दो छोटे भाइयों के साथ रहती हूँ। यंगर ब्रदर्स यानी छोटे भाई। I study in college. उसने ये भी बताया कि मैं कहाँ पढ़ती हूँ, मैं कॉलेज में पढ़ती हूँ। Beside studying I teach you children. उसने क्या बोला कि पढ़ने के अलावा मैं खुद तो पढ़ती ही हूँ कॉलेज में, और क्या करती हूँ, बच्चों को पढ़ाती भी हूँ। ठीक है, क्या करती हूँ, बच्चों को पढ़ाती भी हूँ, यानी छोटे छोटे बच्चों को मैं पढ़ाती भी हूँ। I also keep honey bees, और मैं क्या रखती हूँ अपने पास, हनी बीज को कलेक्ट भी करती हूँ। तो ये पूरा क्या है, ये पूरा उसका इंट्रोडक्शन है कि मैं कौन हूँ, कहाँ रहती हूँ, किसके साथ रहती हूँ और मेरा क्या-क्या काम है। जैसे अगर आपको इंट्रोडक्शन देना पड़े अपना, तो क्या दोगे, पहले अपना नाम बताओगे कि my name is this, और फिर क्या बताओगे कि I am starting in class 4th, I live in where you live. वो भी बताना ज़रूरी है कि कहाँ पर रहते हो, अभी आपकी जो सिटी का नाम है, स्टेट का नाम है, वो क्या है। फिर आपको बताना है कि I have one younger brother और एल्डर ब्रदर और यंगर सिस्टर और एल्डर सिस्टर, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है। तो ऐसे आपका इंट्रोडक्शन होता है, जैसे इन, अंकिता ने, Anita ने अपना इंट्रोडक्शन दिया। ठीक है, सो Anita के बारे में तो आपको पता चल गया। ओके, अब एक चीज़ और हम पढ़ते हैं कि जो Anita कुशवाहा है वो एक स्टार गर्ल थी। क्या थी? स्टार गर्ल स्टार थी, सॉरी क्या थी, गर्ल स्टार।
Anita जो थी क्या थी, एक गर्ल स्टार थी। गर्ल स्टार किसको कहा जाता है स्टूडेंट्स? गर्ल स्टार उन्हें कहा जाता है, पहले तो देखो अच्छा वर्ड है गर्ल स्टार, यानी वो लड़की जो एक स्टार हो, ठीक है। पर ऐसा जो टाइटल है वो किसको दिया जाता है? उसको दिया जाता है जो कि एक ऑर्डिनरी लड़की हो पर उसने बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उसकी कहानी हो। एक लड़की ऑर्डिनरी हो, साधारण में आप जैसी मेरे जैसी एक साधारण लड़की, और जिसके कहानी जो हो वो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, उसने अपने कहानी में ऐसा कुछ कर दिया हो जो किसी ने सोचा ना हो, तो उनको कहते हैं गर्ल स्टार। तो Anita ने ऐसे ही कुछ करा है तो तभी उसको कहा जाता है गर्ल स्टार। पर आप लोग कहोगे कि मैम अभी तक तो हमको कुछ पता ही नहीं चला कि ऐसा क्या किया Anita ने, तो चलो देखते हैं ऐसा क्या किया है Anita ने। आगे बढ़ते हैं हमारी कहानी में ही। All this has not been easy for me. उसने क्या बोला कि आज मैं जहाँ हूँ वहाँ तक पहुँचना मेरे लिए इतना इजी नहीं था। जैसे कि आज वो कहाँ है, आज वो कॉलेज में है और खुद बच्चों को पढ़ा रही है, पर वो आज जहाँ है वहाँ पहुँचना इतना इजी नहीं था। When I was young, I used to spend all my time with my goats as they gazed for food. तो जब मैं यंग थी, यानी जब मैं छोटी बच्ची थी, तब मैं ज़्यादातर टाइम किसके साथ स्पेंड करती थी? उसने कहा अपनी गोट्स के साथ। गोट्स यानी बकरी। तो बकरी के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करती थी। क्यों करती थी? जिससे कि वो खाना वाना खाने जाती थी, उनको चारा देने, ये सब करने, मैं उनके साथ ही टाइम स्पेंड करती थी। I always wanted to go to school, but my parents did not like the idea of girls going to school. Now you realized कि कितनी दिक्कत गई होगी कि जो Anita थी उसे कहाँ जाना पसंद था, स्कूल जाना पसंद था, ठीक है, क्योंकि बाकी बच्चे पढ़ते हैं तो हमें भी लगता है ना कि हम भी पढ़ें, बाकी बच्चे सब स्कूल जाते हैं तो उन्हें देख के हमें भी लगता है कि हम भी स्कूल जाएं। तो Anita को भी स्कूल जाना पसंद था, बट उसके जो पेरेंट्स थे वो क्या बोलते थे कि तुम स्कूल नहीं जा सकती हो क्योंकि गर्ल्स को स्कूल जाना अलाउड नहीं है, बॉयज को है, गर्ल्स को नहीं है। So this is how their parents behave. क्या कैसे बिहेव करते थे कि गर्ल्स को स्कूल जाना नहीं है। तो ये देख के क्या हो जाता था, बेचारी Anita जो है वो अपसेट हो जाती थी, बहुत दुखी हो जाती थी कि क्यों मैं क्यों नहीं स्कूल जा सकती हूँ, मैं बाकी बच्चों की तरह क्यों नहीं पढ़ सकती हूँ, मुझे भी पढ़ना है। ये वो हमेशा सोचती थी।
फिर नेक्स्ट क्या हुआ, पेज टर्न कर लो आप लोग भी फटाफट से, जिससे हम आगे पढ़ सकें। So then she said, one day I peeped into the school in our village. एक दिन मैं चुपके से विलेज में एक स्कूल है हमारे गांव में, विलेज यानी गांव, वहाँ पे एक स्कूल है, उसमें चुपचाप से घुस गई। I could not stay away, मैं दूर नहीं रह पाई। I silently went and sat down behind the children. मैं अपने आप को रोक नहीं पाई, तो मैं चुपचाप से गई और बच्चों के पीछे जाके, सारे चिल्ड्रन यानी बच्चों के पीछे जाके बैठ गई। I felt so happy, मुझे बहुत अच्छा लगा। I went home and picked up courage to talk to my parents about going to school. उसको उस क्लास में बैठ के इतना अच्छा लगा, पढ़ के इतना अच्छा लगा कि उसने करेज, करेज यानी हिम्मत जुटाई और कहाँ गई, अपने पेरेंट्स के पास गई, यानी मम्मी पापा के पास गई और क्या बोलने के लिए कि पापा मम्मी मुझे प्लीज़ स्कूल जाने दो। But they told me clearly that I could not do so. But उन्होंने क्या बोला, स्ट्रिक्टली बोल दिया कि नहीं तुम नहीं जा सकती हो। बहुत स्ट्रिक्टली क्या बोल दिया कि तुम नहीं जा सकती हो। That day I cried and cried. और उस दिन मैं बहुत रोई, बहुत रोई, बहुत रोई। तो जब हम कुछ चाहते हैं अब वो नहीं मिलता है तो हमको क्या आ जाता है, रोना आ जाता है, हम इतने मोटे मोटे आंसू बहाते हैं। पर इस बार Anita जिस बात पे रो रही थी वो बात बहुत जेन्युइन थी। हम छोटी-छोटी जिद पे बोलते हैं और हम छोटी-छोटी चीज़ों में रोते हैं, पर सोचो Anita कहाँ जाना चाहती थी, स्कूल। और हम सब जितने बच्चे अभी मेरा ये क्लास अटेंड कर रहे हैं वो सारे बच्चे स्कूल जाते हैं। तो वी आर सो लकी कि हम स्कूल जा पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं, हम एजुकेटेड हो पा रहे हैं, जिससे हम अपने लाइफ में किसी को पुलिसमैन बनना है, किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को टीचर बनना है, किसी को इंजीनियर बनना है, पायलट बनना है, आर्मी में जाना है। हमारे इतने सारे ड्रीम्स रहते हैं, वो कैसे फुलफिल होते हैं? जब हम शुरू से पढ़ाई करते हैं। और पढ़ाई करने कहाँ जाते हैं? स्कूल जाते हैं, घर पे पढ़ते हैं, तब जाके तो हमारे ड्रीम्स पूरे होते हैं। और अगर किसी को मना कर दिया जाए, नहीं तुम स्कूल नहीं जा सकती, यानी वो अपने कोई सपने पूरे नहीं कर सकती, ना वो कुछ बन पाएगी, तो उसको इस बात का क्या लगता था, बहुत बुरा लगता था कि मैं स्कूल क्यों नहीं जा सकती। तो ये कहाँ होता है, छोटी-छोटी जगहों में आज भी होता है स्टूडेंट्स, जहाँ पर बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जाता है या फिर लड़कियों को, स्पेशली गर्ल चाइल्ड को स्कूल नहीं भेजा जाता है। और जो भी लड़कियां आज जाती हैं स्कूल और खुशी-खुशी पढ़ती हैं, उनके पेरेंट्स बहुत खुशी-खुशी उन्हें पढ़ाते हैं, ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि हम सब स्कूल जाना डिज़र्व करते हैं, हम सबको स्कूल जाना चाहिए, अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए, जिससे हम आगे जाके जो हमारे सपने हैं, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, पुलिसमैन बनना है, वो हम बन सके। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या हुआ, One of the teacher in my village explained to my parents why it is important to study. जैसे कि अभी आपके टीचर ने, यानी कि मैंने, जी हाँ मैंने आपको समझाया कि क्यों स्कूल जाना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारे, हमारे क्या है, हमारे सपने हैं ना। I know everybody of you wants to become something. जैसे मैंने बताया डॉक्टर, पुलिस, तो कुछ ना कुछ तो सब बनना चाहते हैं। सबने बोला होगा मम्मा मैं ये बड़ा होके ये बनूंगा, मम्मी मैं बड़े होके ये बनूंगी। तो जब आप बोलते हो तो ये बनने के लिए पढ़ाई भी तो करनी ज़रूरी है। तो ऐसे ही क्या बोला Anita के टीचर ने, किसको समझाया, Anita के मम्मी पापा को समझाया कि पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। The teacher told them that they would not have to pay anything for any education up to class 8. तो इन्होंने उनको क्या बात बताई, बहुत अच्छी बात बताई टीचर जी ने। क्या बोला टीचर जी ने कि अप टू 8 एक लॉ है जिसके अगेंस्ट 8th class तक बच्चे को पढ़ना जरूरी है, जिसे कहते हैं right to education. Right to education, right to education यानी सबका हक है पढ़ना। तो इसलिए गवर्नमेंट ने 8 तक की पढ़ाई फ्री कर दी कि अगर कोई पढ़ना चाहता है तो गवर्नमेंट स्कूल में 8 तक तो फ्री में पढ़ सकता है, क्योंकि ये सबका हक है। कई बार क्या होता है, यहाँ तो Anita के पेरेंट्स चाहते नहीं थे, एक तो उनके पास पैसे भी कम थे। अब पैसे कम होने के कारण क्या होता है स्टूडेंट्स कि कैसे बच्चों को स्कूल भेजेंगे, कैसे फीस जमा करेंगे। तो इस कारण क्या होता है कि आपको पैसे ना होने के कारण हम बच्चे को एजुकेशन नहीं दे पाते हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा कि 8th तक तो बच्चा पढ़े ही पढ़े, इसलिए उस तक की पढ़ाई उनने फ्री कर दी। So the teacher said that it was the right of every child to go to school. जैसे मैंने बताया राइट टू एजुकेशन, ये सारे बच्चों का हक है कि वो स्कूल जाए। Somehow my parents agreed. और जब टीचर जी ने उन्हें समझाया तो टीचर जी तो टीचर जी होती हैं, सबको समझा सकती हैं। जब वो इतने लोगों को पढ़ा सकती हैं, इतने लोगों को समझा सकती हैं, तो उन्हें बहुत अच्छे से Anita के मम्मी पापा को भी समझाया तो वो समझ गए। तो Anita को फाइनली वो तैयार हो गए उसको स्कूल भेजने के लिए। I started going to school, और उस दिन से Anita जो है स्कूल जाने लगी। I did not get high marks, but उसको हाई मार्क्स नहीं मिलते थे उस टाइम पे। हाई मार्क्स क्यों नहीं मिलते थे? क्योंकि Anita ने शुरू से पढ़ाई नहीं करने के कारण वो थोड़ी सी कमज़ोर थी पढ़ाई में, तो उसको ज़्यादा नंबर नहीं मिलते थे। But I always ask many questions, पर मैं हमेशा क्लास में क्या होती थी, क्वेश्चंस पूछती थी। और वो पूछना अच्छी बात होती है। क्यों अच्छी बात होती है कि आप क्वेश्चंस पूछ रहे हो यानी आप पढ़ाई मन से कर रहे हो, तभी तो आपको क्वेश्चंस आ रहे हैं, नहीं तो ऐसे सो रहे हैं बस पढ़ रहे हैं, उसमें क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ठीक है, then what happens, Then next क्या है? नेक्स्ट है हमारे पास कुछ क्वेश्चंस कि कई बार जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था कि एक राइट आया, क्या राइट आया? Right to education. Right to education में एक राइट था, जिस राइट में ये बहुत क्लियरली लिखा था, क्या लिखा था कि हर बच्चे को पढ़ने का हक है। क्या है? हर बच्चे को पढ़ने का हक है। तो वैसे ही पर क्या होता है, इसलिए क्लास एट्थ तक की पढ़ाई, क्लास एट्थ तक की पढ़ाई क्या कर दी, फ्री कर दी कि आपको कुछ पे नहीं करना है, फ्री में बच्चा पढ़े पर पढ़े, ठीक है। पर वो वो डिपेंड करता है कि हमें फिर गवर्नमेंट स्कूल में जाना पड़ेगा। आप बोलोगे कि हमें क्यों नहीं पढ़ मिल रही है फ्री पढ़ाई, क्योंकि आप लोग सब बहुत अच्छे अच्छे स्कूल्स में हैं, अच्छे अच्छे स्कूल्स में जा रहे हैं, आपके मम्मी पापा आपको अच्छे अच्छे स्कूल्स में भेज रहे हैं, तो वहाँ पे फ्री में नहीं होगा। बट येस, अगर आप कोई गवर्नमेंट के छोटे से स्कूल में जाएंगे तो वहाँ पे आपको फ्री में भी पढ़ाया जाएगा। ओके, बट हमें ज़रूरत है क्या? नहीं, हम हम जा सकते हैं अच्छे स्कूल, तो we can go to a good school, ठीक है। नेक्स्ट चीज़, अब हम जब स्कूल जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ों के क्या पे करते हैं, पैसे पे करते हैं। जैसे कि आप जो यूनिफॉर्म पहन के स्कूल जाते हो उसके भी आप क्या पे करते हो, पैसे पे करते हो। आप जो बुक्स से पढ़ते हो, जो आपकी स्कूल की बुक्स होती हैं, मम्मा पापा वो भी आपको खरीद के देते हैं, उसके भी आप पैसे पे करते हो। और जब आप कहाँ जाते हो, स्कूल जाते हो, तो स्कूल की अगर बस से जा रहे हो, वैन से जा रहे हो, उसके पैसे भी आपकी फैमिली पे करती है। अब आप स्कूल जा रहे हो तो वहाँ की फीस भी पे करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे खर्चे हो जाते हैं। जब हम स्कूल जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो हमारे पास बहुत सारे खर्चे रहते हैं। तो क्या क्या रहते हैं वो देखते हैं। Find out how much money do you spend in one year for various school related things. क्या क्या होती है school related? Travel to school, van, school back, तो ये यानी कि वैन, बस का खर्चा कितना होता है। नोटबुक्स यानी आपकी जो बुक्स वगैरह हैं। पेन पेंसिल स्टेशनरी, हमें बहुत अच्छी अच्छी स्टेशनरी चाहिए, अच्छी पेन्स चाहिए, अच्छी पेंसिल चाहिए, अच्छे बॉक्सेस चाहिए, है ना, कि इसमें हम अच्छी अच्छी चीज़ें रख सकें, तो वो स्टेशनरी, आपकी uniform, school bag, lunch box भी हमको बहुत अच्छे चाहिए, वाटर बॉटल हो गया, लंच बॉक्स हो गया, ये चीज़ें भी हमको बहुत अच्छी चाहिए। और शूज़, आपके शूज़, स्कूल के शूज़ हो गए। और कई बार हमारे साथ और भी एक्स्ट्रा चीज़ें, अदर थिंग्स में भी आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो जो आपको एक्स्ट्रा लगती हो। आप जब स्कूल जाते हो तो हमको एक्स्ट्रा चीज़ें क्या लगती है, कोई फंक्शन हुआ तो उसका एक्सपेंस हो गया, ठीक है, कोई भी फंक्शन का एक्सपेंस हो गया, और ऐसे कोई भी चीज़ें जो हमें एक्स्ट्रा भी लगती हो, ये सारी चीज़ें तो हमें स्कूल जाने में लगती ही लगती हैं। देखो इनके खर्चे देखते हैं कि कितने हमारे इनके खर्चे होते हैं। देखो स्कूल की फीस लगती है बारह हज़ार रुपये कम से कम वन ईयर की, ट्रैवल टू स्कूल छः सौ रुपये बस का, नोटबुक्स हज़ार रुपये की, पेंसिल एंड स्टेशनरी पाँच सौ रुपये की, यूनिफॉर्म दो हज़ार रुपये की, स्कूल बैग पाँच सौ रुपये का, लंच बॉक्स दो सौ रुपये का, शूज़ हज़ार रुपये के, बुक्स में पंद्रह सौ रुपये, टोटल आपको कितने लग जाते हैं? अट्ठारह हज़ार तीन सौ रुपये हमारे लगते हैं। पर आ, कई बार आप इससे ज़्यादा भी लगते हैं, बहुत सारे स्कूल्स में इससे बहुत ज़्यादा पैसे भी लगते हैं, कई जगह इससे कम भी लगते हैं, पर इतना हम एक एवरेज मान के चल रहे हैं। तो ये खर्चा हमारा हमारे पेरेंट्स ईयरली उठाते हैं, क्यों? जिससे हम अच्छा पढ़ सके। ओके, तो हमें क्या करना चाहिए? इन रिटर्न हमें अच्छा पढ़ के दिखाना चाहिए। Magnet Brains आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिलती, Magnet Brains पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिलती है, हर जगह फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन नहीं मिलती है। तो अगर वहाँ पे आपको पेरेंट्स भेज रहे हैं और वहाँ का खर्चा उठा रहे हैं तो हमें भी अच्छा पढ़ के दिखाना है। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट क्या है? How much money do you spend on your books this year? तो आ, इस साल आपने बुक्स में कितना स्पेंड किया? तो फटाफट से मम्मी पापा से जाओ पूछ के आओ कितना स्पेंड किया, मम्मा मेरी बुक्स कितने रुपए की आई। तो जो भी आपको पता चले वो यहाँ आंसर में लिख देना, सिंपल। मैं एक आपको नॉर्मल आंसर बता रही हूँ, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज लगे, बट आप मम्मा पापा से पूछ के ही इस पे आंसर लिखना, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? What kind of a school uniform would you like to wear? आप कैसी स्कूल यूनिफॉर्म पहनते हो? Draw picture of it in your notebook and colour it. तो आपको क्या करना है, आपको कैसी यूनिफॉर्म चाहिए उसकी आपको एक पिक्चर ड्रॉ करनी है। तो आप अगर if you are a girl तो एक गर्ल की पहले पिक्चर ड्रॉ करो। ओके, मैं जल्दी जल्दी में ड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है, बिल्कुल मेरी पिक्चर पे ज़्यादा ध्यान मत दें। और एक स्कर्ट कर देते हैं हम, ठीक है, ठीक है, ये उसका गला हो गया और ये नेक है, इसमें से ये इसकी और ये इसकी ड्रेस है, चेक्स में स्कर्ट है, सॉक्स है, स्लीव्स यहाँ तक है, ठीक है। तो ये मैंने <laughs> एक गर्ल ड्रॉ करी है जो कि आपके इसमें इसको यूनिफॉर्म आपको दिख रही है, ठीक है। इसके कॉलर्स और बना देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कैसे बनाई है, मैंने बनाई है वाइट शर्ट। अब मेरे पास वो नहीं है तो मैं बताती नहीं, तो कलर नहीं कर पाऊंगी। वाइट शर्ट, ठीक है, और ब्लू स्कर्ट, ब्लू चेक्स, चलो ब्लू स्कर्ट लिख देती हूँ क्योंकि सिर्फ हमें कलर्स बताने हैं। ब्लैक शूज, वाइट सॉक्स, ये सारी चीज़ें मैंने बनाई है, ठीक है। ये ऐसे ही आपको भी अपनी यूनिफॉर्म बनानी है और उसको प्रॉपरली कलर भी करना है पर आपको, ठीक है। जैसे कि ये इसमें I wear white shirt blue pant, तो ये वाइट शर्ट है, ठीक है, blue pant, white socks, black shoes and blue tie and blue sweater भी आप बना सकते हो। तो ये है मेरी ड्रेस कोड होना, वैसे ही आपको ड्राइंग करना है और वैसे ही कलर्स भी करना है, ठीक है। चलो ये तो सिंपल क्वेश्चन हो गया। Now next is make two groups in a class and debate the topic we should have uniforms in school. तो आपको क्या करना है, what you have to do is कि दो ग्रुप बताने हैं स्कूल में, ठीक है, दो ग्रुप बनाने हैं, ग्रुप वन, ग्रुप वन और ग्रुप टू। और दोनों ग्रुप को में अगर आप टेन टेन स्टूडेंट्स रखते हो, टेन इधर बच्चे होने चाहिए तो टेन ही इधर होने चाहिए, जो भी रखें इक्वल इक्वल हम बच्चों को बांट दें। एक का टॉपिक होना चाहिए we should, we should have uniform, ठीक है। दूसरे का क्या टॉपिक होना चाहिए, we shouldn't have uniform, ठीक है। एक का टॉपिक क्या होना चाहिए कि हमारे पास यूनिफॉर्म होनी चाहिए, और दूसरे का टॉपिक क्या होना चाहिए कि हमारे पास यूनिफॉर्म नहीं होनी चाहिए। तो ये दोनों चीजें हमारे पास टॉपिक होनी चाहिए। तो मुझे आप बताओ, कुछ बच्चे ये कहेंगे कि आपको किस ग्रुप में जाना है, यूनिफॉर्म होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। चलो सब बच्चे अलग-अलग तो कह रहे हो, अगर यूनिफॉर्म होनी चाहिए तो क्यों होनी चाहिए? देखो मैं सबके अच्छे-अच्छे पॉइंट्स बताऊंगी। होनी इसलिए चाहिए कि सब बच्चे एक से प्यारे से दिखते हैं एक ही यूनिफॉर्म में, ठीक है। और उससे हमें, हम अपने स्कूल को भी रिप्रेजेंट कर पाते हैं कि हम किस स्कूल के हैं। जैसे we have the uniforms, हम Magnet Brains के हैं तो हमारे पास एक यूनिफॉर्म है ब्लैक टी शर्ट जिसमें आपका Magnet Brains लिखा हुआ है। तो हाँ, आपको यहाँ पे सारे टीचर्स एक से दिख रहे हैं, क्यों? क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं Magnet Brains को। तो ये क्या होता है, we should have uniform, क्योंकि हम उस जगह को फिर रिप्रेजेंट कर पाते हैं, तो यूनिफॉर्म होनी चाहिए, ठीक है। और यूनिफॉर्म में सब लोग बहुत डिसिप्लिन लगते हैं।
और अच्छे लगते हैं। तो एक यूनिफॉर्म होनी एक ऐसी जगह पे जो एक डिसिप्लिन प्लेस है, वहाँ हम सिर्फ पढ़ने जा रहे हैं, तो वहाँ उस जगह पे क्या होनी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी ही चाहिए। अब कुछ बच्चे कहते हैं वी शुडंट हैव यूनिफॉर्म। क्यों कह रहे हैं वो? जिससे सब बच्चे अच्छे कलर कलरफुल ड्रेस में आए, है ना, और मस्त कैसे आए, जो जिसको पहनना हो वो पहन पाए। दूसरी चीज़ क्या होती है कि इसमें हमारा एक एक्स्ट्रा एक्सपेंस जाता है, है ना। अगर हमको यूनिफॉर्म लेनी ही लेनी है तो उसमें हमारे पैसे भी जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ों के कारण हम सोचते नहीं हो, बट ज़्यादा अच्छा पॉइंट किसका है, वी शुड हैव यूनिफॉर्म. तो मेरा तो पॉइंट इन बच्चों को जाता है जो ये कह रहे हैं कि हमारे पास यूनिफॉर्म होनी चाहिए, बिकॉज स्कूल ऐसी जगह है जो एक डिसिप्लिन प्लेस है और वहाँ पर यूनिफॉर्म होनी चाहिए, बिकॉज हम एक डिसिप्लिन लगते हैं, हम एक जगह को रिप्रेजेंटेड लगते हैं कि हम उस जगह को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और सब लोग एक जैसे लगते हैं, ठीक है। तो यूनिफॉर्म होनी चाहिए। ऑल राइट स्टूडेंट, तो इसी के साथ हमारी आज की क्लास होती है फिनिश। मेरे अकॉर्डिंग ये क्लास बहुत अच्छी थी। क्यों थी? क्योंकि इसमें हमने बहुत अच्छे टॉपिक्स पढ़े। क्या पढ़ा कि कैसे Anita ने अपने पेरेंट्स से जिद करके कहाँ जाना शुरू किया, स्कूल। और Anita की टीचर ने भी हेल्प करी कि वो स्कूल जा पाए, और वो बहुत खुश थी स्कूल जाकर कि उसने वहाँ पर पढ़ना शुरू किया और उसको नई नई चीज़ें सीखने को मिली, ठीक है। और दूसरी चीज़ हमने क्या देखी कि कैसे हमें खुद का इंट्रोडक्शन देना है, ये भी सीख लिया आज। तीसरी चीज़ हमने ये देखा कि हमारे स्कूल का कितना कितना खर्चा आता है। और चौथी चीज़ और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हमने डिस्कशन किया कि क्या यूनिफॉर्म होनी चाहिए या यूनिफॉर्म नहीं होनी चाहिए। ऑल राइट स्टूडेंट, तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में आपका यही चैप्टर हम आगे कंटिन्यू करेंगे। बाकी आप सभी जानते हैं कि Magnet Brains पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक बिल्कुल फ्री यानी नो कॉस्ट यानी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एजुकेशन प्रोवाइड करी जाती है। इसके अलावा क्वालिटी भी दी जाती है। और अगर आप स्टेट बोर्ड पढ़ना चाहते हैं जैसे एमपी बोर्ड, यूपी बोर्ड और बिहार बोर्ड, जहाँ की Anita थी, तो बिहार बोर्ड भी पढ़ना चाहते हैं, और अगर राजस्थान और दिल्ली बोर्ड पढ़ना चाहते हैं तो आप Magnet Brains हिंदी पर पढ़ सकते हैं। और अगर आपको चाहिए नोट्स और चाहिए बुक्स तो ई बुक्स E-Notes भी अवेलेबल है, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। All right students, see you in the next class. Till then stay tuned.